Hello and Welcome to e-Learners तो आज देखते हैं September 1st week 2018 ते करेटे थे RMCQs यह से RMCQs SSH Alloy or Banky related हुँँगे इसे के लिए लग से वीडियो आएगा तो मेरा नवे मैश शरू करने से पहले आप चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए तो पहला कॉर्शन देखते है Which country is worst लग 4th International Ayurveda Congress 2018 तो देखिए 4th International Ayurveda Congress कौन से country में होने वाला है तो यह होने वाला आप में देख सकते हैं यह है Netherlands Netherlands इसका capital जो है Amsterdam यहाँ पर है Redmark किया हुआ तो Netherlands यहाँ पर 4th International Ayurveda Congress हो रहा है जो इंडिया से जो delegates गए है तो यह कौन है यह है हमारे आयुष मिनिस्टर ठीके श्रिपद यसो नायोग तो यह हमारे आयुष मिनिस्टर और आपको पताई होगा आयुष में जो 5 मिनिस्टर है आता है जो 5 तरह के जो medicine आते है जैसके आयरवेदा युनानी फिर योगा सिंथा हमियोपथी यह सार है तो यह नेदरलांड में हो रहा है और बाकी जो कंट्रीजे देख लीजिए Belgium Belgium के कैपिटल जो है Brussels then Russia तो आपको पता ही यह Moscow है and then France France का कैपिटल जो है Paris है और यह हर साल September 1 को मनाया जाता है 1st September हर साल Second question देखते है Rika Koiki who has become the first female athlete to be named as the most valuable player at Asian Games is from which country तो देखिए अभी हाली में Asian Games कतम हुआ है जागार्ता में तो इंडोनेशय में जो गेम कतम हुआ है उसमें most valuable player ठीक है एक अनौस किया जाता है तो यह कौन से कंट्री से इस बर का अनौस किया गया है ठीक है 6 gold medal जीते है ठीक है यह basically swimmer तो है और यह बस 18 साल की है और जो है Japan इन्होंने gold medal का अलावा और दो जो silver medal भी जीते हुए है ठीक है तो यह सारे facts आपको मालूम होना चाहिए और इंडिया ने कितने medal जीते इसमें यह भी आपको पतावना चाहिए ठीक है तो इंडिया ने जो जीते है total 69 medals जीते है ठीक है उसमें 15 gold भी है तो यह सारे facts आप अच्छे से यहाद रख लीजिए यह पर note भी कर लीजिए ठीक है हाट question देखते है which state government has decided to organize employment camps for matias families तो देखिए उसके वो कॉंसा state government launch कर रहा है कि कमसे कम एक वेक्ति को उस जो family से government job दिया जाएगा ठीक है तो यह जो है यह राजस्तान government का एक panel है ठीक है तो राजस्तान government ने तक्रिवान ग्यारासो ऐसे case लिगाल है जिनमें से matias families के जो 13 है उनको job मिलने वाला है ठीक है फिर देखते है which Indian sport person was the Indian flag wearer at the closing ceremony in the 18th Asian Games तो मैंने जैसे की बताया कि Asian Games अभी हाली में कतम आए तो Asian Games में जो opening ceremony में जो flag wearer थे वो थे निर्याथ चपड़ा ठीक है वो opening ceremony में flag wearer थे और closing ceremony में जो flag wearer थे इनका ना में Rani Rampal ठीक है तो यह Indian movement hockey team का captain है Rani Rampal ठीक है और जैसे की मैंने बताया कि India ने total 69 medal जीते है जिसमें से gold ay 15 silver ay 24 and bronze ay 30 ठीक है और एक चीज announcement हुआ है जो कि 2022 का जो Asian Games वो खानात होने वाला है वो होने वाला है Hongdao China में ठीक है तो यह भी आप यादर के लिए 2018 का भेनुत इंपोर्टांट है ही जो कि Jakarta और वालंबर्ग इन इंडोनेशिया और 2022 का भी इंपोर्टांट है जो कि Hongdao China है ठीक है फिर देखते है फिर देखते है moving on moving forward a year in office तो आपको पता ही वगा last year भेंगा है नाइट उजेज उनके आया है उप्रक्ष्ट्रपती के तरफे तो उनका एक साल खतम हुआ है इसी तरफे एक बुख लांग इन ने लिखा है moving on moving forward a year in office तो इसको लांग किया है PM ने जो और यह जो बूख है यह बस इनका office के जो experience है यह सारे चीजों के बारे में ही है फिर दिखते है what was the theme of the 2018 coconut day तो what coconut day 2018 जो है इसमें इसका theme क्या है तो इसका theme क्या है coconut for good health, wealth and wellness फिर दिखते है यह हो गया इसका correct answer coconut for good health, wealth and wellness फिर दिखते according to the reserve bank of India India's annual data which country has stopped the India's FDI chart in financial year 2018 तो financial year 2018 में कौनसा जो country है जहांसे इंडिया में सबसे जादा FDI flow होई तो यह जो है यह तक्जिवन 2-3 सालों से है जो मारिशियस है तो मारिशियस से सबसे जादा आता है फिर शिंगापूर से आता है तो मारिशियस is the current concern तो total FDI जो आया है इंडिया में financial year 2018 में जो कि है 37.36 billion dollar ठीक है और financial year 2017 का जो आया था वो था 36.31 billion dollar तो जादा इंफ्रीज नहीं हो है लेकिन खला की positive है ठीक है एट्स question दिखे विच इंडिया में ब्रीश प्रेयर अब क्रेटेट हिश्टरी बैक लिशिंग इंडियास first ever gold in breeze at the Asian Games तो देखे एशिंग गेमस के breeze champion में first ever gold medal जीता है pair में कौन दोनों है ये ये है प्रणक बरधन और शिबनेत शरकार ब्रणक बरधन और शिबनेत शरकार ये दोनों नों जीता है breeze जो गेम है ये first time यह मतलब जो यह 2018 का Asian Games में इसी में आट किया गया है first time ठीक है और इसमें जो first gold medal है यह इंडिया के तरफ से ही जीटा गया है तो यह बहुत ही important है इनका नाम भी आप याद रखिये या फिर वस डायरेक्ट यह भी कुर्शन कुछ सकते कि जो ब्रीज जो 2018 में आट किया गया है इसमें इसमें को से देश्ट से champion है तो वैसे भी इंडिया आप लगा सकते है या फिर इनका specific नेम भी आप याद रखिलिए ठीक है प्रणव कोड़तान और शिवनाथ शरकार यह है इस दोनों के photo आप देख सकते हैं ठीक है फिर देखते है who is the newly appointed secretary of ministry of steel the ministry of steel का जो secretary जुना क newly appointed किये गए उनका नाम किया है उनका नाम है बिनाय कुमार फिर फिर देखते है नेपाल भारत महेतरी पशुबती धर्मशाला which is recently in news is located on the bank of which river तो यह जो नेपाल महेतरी पशुबती धर्मशाला है यह actually एक टाइप के फाइफ स्टार या थ्री स्टार होटेल बोल सकते है इसको जो कि जो यह जो मंदिर है काटमाटू नेपाल पे पशुबती जी के यहाँ पे जो गूमने जाने वाला जो टूरिस्ट है इनके लिए य यह आँम पे रह सकते है एlles यह धीखिये यह घीखिये यह बागमाती रिबर के इनर पे इनर पे है नेपाल पे इसका जो impossible ॹऑ गया यह हो गया और भागमाती रिबर तो इसके नाम है Jain Muni Tarun Shagad, इनका जो शर्मन से क्या गोला जाता है? बोı Ellis Ques in India has owned India's only boxing gold at the 18 violation games 2013 जल रहा था, Jakarta में तो इसमें इंडिया के तिरफ से boxing gold है मतलब जो boxing gold है, इडिया ने चीता है, और ये एकी gold है, जो की boxing साया है, तो ये किसने चीता है, तो इनका नाम जो है, Amit Pagal, Amit Pagal ये हरेणा से है, ये 49 kilo category में gold चीता है, और सबसे मज़दार बात ये है, कि इन्हों ने जिनको हराया है, ठीक है, ओ एक लिटिगा Olympic gold medalist है, who has been named for the Dr. Bisira National Award for 2018 as Eminent Medical Person of the Year, तो किनको Dr. Bisira National Award for 2018 as Eminent Medical Person of the Year का आवाड मिला है, तो ये मिला है, वसंत्कुमार मिस्रा, जो के ओडिशा से बिलंग करते है, ये neurosurgeon है, और इनको ये जो आवाड मिला है, ये इनका neurosurgeon के लिया ही मिला है, उसमें जो जोगदान के लिए मिला है, और ये जो है, Dr. Bisira National Award, ये इंडिया का हाइस्ट मेडिकल अर्नर है, तो ये आप देख सकते हैं, इसरा हैब सेवराल, फर्स्ट इनिस्क्रेट, इन्लुडिंग इमेज गाइडेड, अंट्रियाजम, माइक्रोसर्जरी, ये फर्स्ट डॉक्टर इन्छावदेशिया तो परफॉ कामा नाइफ रेडिया शर्जरी और फार्स्ट इन्ट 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 पर्सट मेडिकल पर्सट अब द इयर का अवर्ड दिया गया है, तो नाम्या दख लिजे पर्संद कमार मिस्टा, फिर दिखते हैं, दो मॉल्टिनेशन शुनामी मग एक्सरसाइज ड्रिल अगर आप नामको अच्छे से ध्यान दे, तो आपको मालूम हो जाएगा, तो यह एक मॉल्टिनेशन शुनामी मग एक्सरसाइज है, जो कि इंडिया है कर रहा है, और बाखे बहुत सारे कंट्रीज में आने वाले, आया है आ चुक है अलड़ी, तो यह जो डिल है, अब प्रिजिनोग्राफिक कमिशन, IOC, फिर देखते हैं, इंडिया वेक एक एक्रिमेंट को पर यह जो मौनुई बैज़ है, तो यह जो है, अभी प्रिसीटेंट का विजिट था है, आपे इन देशो में तो जो साइप्रस, तो साइप्रस के साथ यह दिया गिया गया है, तो साइ इनके साथ यह एक एग्रिमेंट साइन किया गया है, कि मौन लंडरिंग वगरा हो, फिर जो एनवर्मेंट को उपर भी कुछ दील वगरा साइन किया गया है, जो कि 2016 में हुआ है, इसको फिर से रिवाइब करना है, और जो आपको पता होगा है, इन्वेस्मेंट पार्नर सी इसका साइपरेश का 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 साइपरेश इ पिर यह एजिप्ट इससाइड में ठीक है तो यह मेडिटिनेंशी है और यह जो है यह है साइप्रश एक आइलांड कर्ट्री है तो वह एक variable device होगा smart watch के तरह है उसको हाथ में बैनल लाइन से electricity बैदा होगा हाथ में तो energy create हो सकता है इससे तो यह कौन से जो effect को लेके यह best है यह है piezoelectric effect तो piezoelectric effect को उपर यह best है यहाँ पे दिखाया गया कि prototype watch is apparently made from a crystal material which can produce an electric current when compressed or change shape when an electric charge is applied तो अब पुटता ही होगा नॉर्प से electric impulse से उससे energy create हो सकता है इसको ही piezoelectric effect क्या थे है फिर देखते है इंडिया इस hosting its first ever PIVA यह जो basketball championship से quality master event in which city तो यह जो PIVA 3x3 जो है 3x3 quality master events जो है basketball का यह काम पर खेला जा रहा है तो यह जो खेला जा रहा है इंडिया का हाइदरावाद में September 22 में यह खेला जाएगा और यह जो most prestigious basketball tournament में से एक है तो यह इसका जो anyway यह है है हाइदरावाद तो यह है हाइदरावाद जो है तेलेंगाने का capital है तो आप देख लिए तेलेंगाने का बार में कुश अप इसको अच्छे से एप आप बिसीकली अगर बैंक एक्जम के लिए तेयरी कर रहा है तो यह नशक्टेशन पार्स वागर आरेडड़रेट कूश लेते तो मालनुट्रेशन के लिए पोसान अभीनन शुरू किया गया था आपको पता ही होगा हरयें जो राज्थां से शुरू किया गया था प्रव पोसान अभीनन तो पोसान अभीनन के थैट कया है यह 0 से 6 येर्स के जो जिल्वन्ट ग्रूप में उनके जो श्टंटिंग वगरा है इसको कटाना है ठीके 38 परशन से 28 परशन को कटा कर लाना है यही है कोशन अविजन ठीके और यह राजसतान में शुरुआ था जो इंट्रेशनल ओमेंस डे के तरप्ठी के मार्स में शुरु इसलिए शेप्ट्यमर के करेंट पर गंदर डालागोई यह जो मन्थ है शेप्ट्यमर महीन को यह पार्मेंट अप इंडिया ने डिसेट किया है कि नाशनल इंट्रेशन मन्थ मनायांगे इज़ देख्थे फूछ चट्रेश इसथो पोष्ट दा इंट्रेनेशनल ओमें स्यूवीन दुनुमेट इंट्रेस्थ्ट्रेशनल ओमेंस रंद्रेशनल कातंड पर गंद पौ राहे तो कात्वंडू परगा यह नेभाल का अबिटर है इसका थेम है एब्जीए इक्वाली प्रशिया है और उक्रियान है इनके बीच में हमस्ता थे आपको पता हुगा रशिया ने आनेक्स कर लिया है कुछ जो उक्रियान का एक पाट है क्रिमिया उसको रशिया ने आनेक्स कर लिया है इसलिए यूक्रियन जो है यूएश और बाकी सारे देसों के साथ बेसिकल यूएश के साथ ही मिलके हर साल जो एक military joint military exercise करता है ताकि वहाँ पर अपना दबदबा बना रहे है कि आप एसास दिला सके रशिया को तो यह जो चीज है यह जो देसों के बारे में नहीं बुछता है लेकिन फिट भी कुछ चीज़े है जो कि important होते है और कभी का बार बुछ लिया जाता है ठीक है इसको रापे ट्राइड है 2018 यूक्रियन के साथ यूएश का मैं ट्रेक्सरसाज है तो यह दिया हुआ है जो चीज़े है मैं बोला भी यह है यूक्रियन का जो देखिए मैप में नक्षा यूक्रियन इसका capital हो है कीव देन यह साइड में देखिया आप रशिया है यह जो हिस्सा है यह वाला इसके बार में बात कर दा हूँ यहां पर है फिर यह जो है रशिया से टूटी हुए यह पहले जो थे जब रशिया जब पहले जब उनाटेड था शोवियत उनियन था उस टाइम के यह सारे कंट्री मिले हुए थी वांडर वाट लोग दा इंटरनेशनल ओंबस्मेंट स्कीम 2018 गिव स्टाचुटरी पावर टू इंटरनाल ओंबस्मेंट जिनका पास समझेके कंप्लेंट करता है कि यह चीज़ों के बार में तो आपको पता ही मगा बैंकिंग रेगुलेशन आक्ट में यह सारे चीज़ल जो मेंचन है कि इंटरनल ओंबस्मेंट के पास स्टाचुटरी पावर है तो यह पावर कौन से आक्ट के ताहिए गया है य जो आपको पता है जो डूबाई जीका बडा सा टाहून है लेकिन इसका कैपिताल दुभाई ने यह is Fachuse enroll Until कुछ चीज़ा है जो गल्फ पंट्रिस के बार में आप अगर कंस्यूज हो रहे तो अच्छे से जग आप नोट कर लिजिएगा जैसे कि शाओधिया रभिया उसका कैपिटल रियाद है और UAE इसका कैपिटल जो है अबुदा भी है तो यह देख लिजिए यहां पर मैं पर त यहां पर बड़ाशा है इसकीं के पीछ जो है इस जो तो यहां पर यह यह था जो अधा जे बाड़ा है टो जो यूद्धार, जो अल्टक टो यह अधिएग ऑसका जो यह गल्फ बीच में, जो तो शुटा दिफेंस मिनिस्टर एंड जो एक्सनाल अठाल अफेंड स्मिनिस मिनिस्टर और इनका नाम सारे चीज़ आप याद रुखिली है, गंदली में होता है शेप्टमर 6 में, और U.S. जो सेक्रेटरी अफ स्टेट है, माइकल आर पॉम्पियो, यह फिर माइक पॉम्पियो जिनको बोला जाता है डिरेक्ट, और जो डिफेंस मिनिस्टरी है, इनका माइक पॉम्पियो जेम्स एन मैटिस, इनके साथ हमारे तरफ से कौंता है, अग्देगा शुटमर शुटमर जी और जो डिफेंस मिनिस्टर निर्मला शीतरा मन जी, फिन देखते है, कुछ शेट गवर्मेंट अस डिसेट तो प्रोवाइड पॉम्पियो जेम्पियो जेम् प्रोवाज्य स्थान के वोमेंन को 500 अगे सताथ गवर्मेट जेता है, यह भी राजस्तान ही है, चो माइदध बाला शुटमर जेम्पियो जेला जुटमर जेला जाये अगे, यह बिफेंस्टन के वाड़ जी जिके सर्कारे अपे याद रिख लैगे सर्कारे, तो यह जो भ प्रिश्टा एल्स एंड रंधामबोर एंड शालिस्टा इए तो इसका वेन्यू था निविडली ओगा है और पार एक चीचा प्यादर रुख लिए यह सिविल अगेंश्टर का मिनिस्ट्र काने यह शुरस्प्रभुजी के पास और तो मिनिस्ट्री भी है ठीक है पार्शन इन्नस्ट्री का मिनिस्ट्री भी शुरस्थ σ्थ 이용 पासिक है तो इसको और गानेश्टी इसका द्वार आ कियाँग है यह जो की है अचि नर्डां एंट्र नेश्ट्णल चैर्श्ट्रुन viktigt है इसली एनका जो और बेर नाश्टर से यह बहुत IMPORTANN है इनके प्रस्विक्तिव से एक्ट्राइभलान हो जाता है, एस सीगे नहीं तो इनके जो और अर्गनेजर से हैं, यह है Ministry of Civil Aviation, जो कि है हमरे इंडिया का है, देन the Air Port Authority of India, देन the International Air Transport Association यह है International Airport, यह है इनको और अर्गनेजर से हैं, निदिल में हुआ है, अलिमें फिर द्डखे, वρε वा पहले प्रेशिडेंत थे, उनके बाद अभी ने प्रेशिडेंट। पहले वाला कमन था एक ते मौननुशन जी, ऑपकिस्टान का प्रेसिडंट थे नवासरी प्राइमिनिस्टर थे पिर इनके जो PM चुनके आ है, नए PM, कट नाम है, इम्रान थां, अभी नाय प्रेसिडेंट भी चुनके आ थाय है, इनका नाय है, आरे फलभी, क्ट नाम है, रि इसमें 50 मिट्र पिस्टल इवेंट में इन्होंने गोल्ड मिटल जीते हैं इनका नाम क्या है इनका नाम है ओम प्रगाश मिथरवाला पोट भी देख सकते हैं यहां पे ओम प्रगाश मिथरवाला फिर दो क्या है इसको डिरेक्ट को अगर इसको अपता सब्च किया है गैसे तो स्री लंका इंडिया यह चाहिए रहेखली इसको आगर इनका नाम से ही पूरापता सब्चाएगा कि जो है प्याले जो बाई एंस वाल था है अभी 2018 से हर साल होगा आनुमर हो जाएगा और इसका जो भेनियों हो साल ये है क्रिंको माली होने वाला है इसका जो एंसर हो जाएगा इंडिया जो गलाबरेटा और इस्ट्रों से प्रोग्राम का गागनजान पर्स्ट तो ये नाम यह बहुत इंपोरट हो इंडिया का फर्स्ट स्पेस फशलाइग्र प्रोग्म में एंडियो को इस पस्पेस में incentाल के पारेगा सो कौंसे कंड्री है वहने angज़ कारेंकर एक्षण कि है कि हम इन में उदद करेंगे तो यह है फ्रांस जो है परिस पेपिटल है यह यह करेंगे इन अब देख सकते हैं फ्रांस इर्पिन कंट्री है तो उबर जो गीए तो इन यहाप है तो चुक्छ पिलियम नेदर लैंड देर्मनी तेन शुषरलैंड उना गो तो य आपको आइडीया रहे कि कौँसा कॉंसा कंट्री कहां पे यह सरे दीजे तो फ्रांस त्यू ड़िश्द आखें तो फ्रांस आखें एंड अटेप्रलिंट्री इनिशिटिव्स हाज बिन लॉःजट वाइद फाइ इंडियम गोश्वर्मेंट फर कॉफी ग्रोःस तो कॉं इसका जो नाम है, यह है coffee connect, coffee connect इसका नाम, इससे होगा क्या basically, the coffee connect will gather all information relating to various coffee, plantations in the country, इससे क्या होगा इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, इंप्रूवब होगा, efficiency of the field, functionaries, particularly extension workers, subsidy disengagement and real-time report generation, coffee krishe taranga और एक यो रिलीस क्या गया है, इससे क्या होगा, customized information जिलेगा, इसका जो नाम है पच्छे से अधर किचे, दो जो शेवा यह अश्किया गया है, एक तो है coffee connect, दूसरा है coffee krishe taranga, तो देखिये, जस्टिस रंजन को गोई, जो कि अप्टाबर 2 से बन चुके है, इंडिया का 46th Chief Justice, इससे पहला कौन थे? धीपक मिस्टरा थे, ठीक है, आपको कता है होगा धीपक मिस्टरा थे, जो कि 45th Chief Justice of India थे, और अभी जो है, 46 Chief Justice of India, जस्टिस रंजन को गोई है, तो पहल तो नमपर पर विध्याम दीजेगा, एं 46th है, और जो पहलेवाला जो दिपक मिस्टरा जी थे, वो 45th थे, ठीक है, तो यह कॉंसे इस ट्रेट से है, तो इस ट्रेट यह जो है, आशाम से है, पर यह बहुत इंपोटन हो जाता है, इस टाइम में इनका Chief Justice बनना है, क्योंकि क्योंकि आशाम में भी आली में इनर्सी चल गया है, तो जिसके है, डीचेमबर में आने वाला आए रेजर्स पकेड़ा, ठीक है, काज इन 2018 is an army exercise between India and which country, तो काज इन जो है, इसका नाम से पता चलता है, लेकिए काज, काज पर काजाकस्तान, ठीक है, तो काजाकस्तान इंडि काजेक्सा तब लिख लिजे इनकोंगे पेपर पे, हीठक है, काजेक्सा पेपर पे, में आदकी में एन जाम से अटिक है, ये जो है, काज़ाकस्तान एक्षर्शाथान है, ठीक है, तो काजाकस्तान इसका ये और काज इन 18 is an army exercise between India and Kazakhstan, तो ये जख लिखेक्स्तान, ये वाला और यहां जो नीचे है उजबेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, जितने भी जो हमारे आरावली कंट्रीस है, जो मुसलमन कंट्रीस है, ये अपको मिलेगा, ठीक है, तो तुर्कमेनिस्तान, काजाकस्तान, पाकिस्तान, गिर्किस्तान, आफगानिस्तान, उजबेकिस्तान, ये सा आपको पता होना चाहिए एक देन आपको कोई प्रब्लम लियोगा शोफिया जो है ये बुल्गरिया में तो शोफिया इन्डिया ने अभी जो साइन किया है कि हिंदी चेयर एक स्टाबिलिस किया जाएगा उसके लिए हिंदी का जो एक अलग से सेपरेट यूणियन होगा जा मेप में तो एंडिया जो शॉपिया में तो इन्डिया जे अचाहिए है ये कहांपे यह बहुत ही आच्छा हुई है ही यह जो है यह Chicago है ठीक है क्यों यह coincidentally में बतरव देखिए यह जो है यह इस साल का जो World Hindu Congress है यह 125 years of celebration है जो कि शुम विवयक अनन्द जीन ने दिया थे तो उसका 125 वा बर्ष जयनती है जो कि फिर से Chicago में ही हो रहा है क्योंकि यह जो स्पीस इनो ने दिया था यह भी Chicago धर्मशाय मिलनी में ही था और अभी यह 125 वा यह भी Chicago में ही है तो इसलिए यह question बहुत इंपोर्टाट हो जाता है आपके से इसको यादर कीज़ी फिर देखते ह पूच अब दगूर्ण स्पोर्ट तो यह जोg एक्सपोर्स परसन है इनका नाम क्यों कि यह भी हाली में जख़र्टामें गेम फूर्स में इनका कर लासे कर लिए थे लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स के चलते है उनका जो ट्रैक आउट अफ ट्रैक हो गये थे इसलिए उनको ये मेडल नहीं मिला है ठीक है तो ये बिसिकल लिए इनका फोटो भी देख सकते है गविंदालक्ष्मिन नम ये निक लिए ये लिए ये लिए ये लिए ये इसलिए इनको ये ब्रोंज मेडल नहीं मिला है ठीक है दो स्पोर्स मिनिस्टर राजवर्दन शेंगर आथोर हाज अनौंच ये 10 लाग आवार तो इनको एक आवार दिया गये 10 लाग रुपीस का ठीक है देन ये जो है आकमेर लोंग दिस्टेंस रॉनर रहे है जो 10 अमटर प्र प्लस टू डायलक जो है उसमें कौन सा फैक्ट संग किया गया तो हाला मैं पोटो में देख सकते है ये दोल हिंदू का एक कड है तो ये है कॉमकर्सा शंग किया गया ठीक है इसकी डिफेंस कम्यूकरशन बढ़ेगा ठीक है तो इसके बार में पूरा दिया पर देते हैं 37th question तो 37th question क्या है Which person has been appointed as the new brand ambassador of BSNL तो BSNL का new brand ambassador कौन है इनका नाम है Maricom Maricom के उपर movie भी आया था है तो यह पिसके लिए boxer है Manipur से Maricom इनको अभी BSNL का ambassador बनाए गया है So the Maricom has been appointed as the new brand ambassador of BSNL फिर देते section 377 which has been recently decriminalized came into force in which year तो देखिए इसके उपर तो बहुत ही हाला चलना है सभी को पता है जो भी preparation में रहे है news बगर आप सुनते होंगे तो दो sections जो 197 है और 377 यह दोनों ही news में रहते है हमेशा तो देखिए जो section IPC 377 है यह came into force in 1861 तो इसका जो एंसर हो गया है यह तो 1861 है लेकिने समझना बहुत ही कर रहे है section 377 important की हुए और इसको क्यों किया गया है यह क्या कहता था यह British school में अपलाई किया गया था और यह criminalize करता था काई हो कौन सा homosexuality को ठीके against any sexual activities against the order of nature including homosexual activities are criminalized ठीक है तो इसको criminalized कर दिया गया था उस टाइम दे ठीक है कि जो नेचर का order के खिलाफ अगर कोई लड़का लड़के से समझना रख रहे है या फिर लड़की लड़की से समझना फमो sexuality आपक समझ में आ रहा होगा ठीक है तो यह जो नेचर के against है तो इसको criminalized कर दिया गया था ठीक है यह जो एक्सोट पंच साल का वर्ड जो colonial कानून है गे सेक्स को जो criminalized करते है punishable करते है दस साल के jail time है इसके लिए तो यह सारे चीजों को अभी सिप्रिम कोड़ने अभी privacy के तरत खतम कर दिया कि यह तो लोगों का private मामला है कि लोग क्या करेंगे क्या नहीं इससे कोई यह नहीं कि against of order of nature ऐसा कुछ भी नहीं है ठीक है unnatural sexual acts यह सारे चीजों का भी decriminalize कर दिया गया है ठीक है लेकिन एक चीज है कि sexual act without consent continue to be a crime लेकिन अगर कोई without consent में यह सारे चीज़ करें चाहे हो gay sex हो यह फिर homosexuality को कुछ भी हो तो उसको criminalization अभी भी है कि without consent में नहीं कर सकते लेकिन हाँ अगर अगर दो party के consent है तो वो लोग जो भी करें उनका private मामला है ठीक है तो यह 1861 का कानून है आप इसको अच्छे से याद रख लिए थी फिर दखते 39 कुर्षें वीच अप दो फॉलोईंग मोग हाज बीकम दो फर्स्ट बालीवूड फिलिम एवर टू रिलीज इन शाओदियरेविया तो कौन सा मूवी है जो कि शाओदियरेविय में फर्स्ट बालीवूड मूवी है जो की रिलीज हुआ तो इसका नाम क्या है तो यह है गोल्ड अखें कुमर का मूवी आपको पताई होगा इंडिया का जो 1948 का जो लंडन ओलंपिक्स था उसमें होके ओलंपिक्स जो कि रहें तो गोल्ड मूवी जो है यह पहले वार साओदी आरभी आमें रिलीस किया गया है जाए नहीं देते दो मातमा गांदी इंटरेशनल शैनिटरेशन कन्वेंशन वो इलीज़ बी और इनियोन बिरिस्ट्री तो जो मातमा गांदी तो यह मिनिस्ट्री आप ड्रिंकिंग बाडरेड शैनिटरेशन के मिनिस्ट्री के दरह लाँच किया गया है अर यह जो है इनका नाम है उमा भार्ती जो कि इस मिनिस्ट्री का मिनिस्ट्र है तो देखते हैं Which cricket team has own the 57th edition of Dulip Trophy 2018 तो दुलिब त्रफि्हा आपको पतए ही होगा है बांपूर के इंग्लन के तरफ से घ्राभू native दुलिब चेलें तरी इंडियान और सब्सक्राम प्रिखसी को ब में है क्या दो क्या डिया टी क्रिफेर क्या करेंक अब फ्ल्सक्रामा जो एक रावा एक एन्होंने भी ़ह क्रेट करें थिया ठास डी का इन्हें Raymond इसके अलावा जो IAFF U2T Athletic Championship चाल रहा था उसमें हिस्ट्रिक गोल्ड मेडल उन्योर्स जीनता था ठीक है ट्रक्वेंड में तो इसलिए इनका जो स्पोर्स अंपर्शन ड्राफ आसाम तेकलर कियाएगा यह बिसके लिए आसाम सही है यह होगा भी यह जो फूस्टेट है आसा इनका जो कॉंग्राट्वेशन्स गोल्डन गल इमा दास ठीक है तो फॉर विनिंग दा फॉस्ट गोल्ड मेडल एड़ वाल्ड्रक चंपेंशिफ ठीक है असाम के बार में गुस्ट साथिक फैक्स जासेग नेशनल पाक्स दिवरिशाइक हो आ हो काजी रंगा हो मानाश हो ना मेरी हो ठीक है ये सारे चीज़ा प्या देख लिए अजी रंगा में जो एक सिंगा गेंडा जाता है वो मिलते है फिर देखते हैं यह वाला अंडर फूइच अटिकील दा ओडिशा असेंब्ली हैस पास्ट ए रिजूलीशन फर स्टाबलिजिंग लेजिसलेटिव कांसिल बिदान परिश्ट जिसको बोलते है इन दा स्टेट तो देखे लेजिसलेटिव कांसिल यह वो तो फर स्टेट में होता है लेकिन लेजिसलेटिव कांसिल बनाएंगे स्टेट में ठीके तो यह कौन सा आटिकल के पास होता है यह आटिकल 169 होता है ठीके तो आटिकल 169 जो कि लेजिसलेटिव आसम्मिली जो चाहे तो स्टेट में एक रेजिसलेटिव कांसिल एक सिंपल मेजरेटी से ले सकते है ठीके बना तो यह जो है आटिकल 169 के ताहरत किया गया जाता है, तो question तो SEC के point of view से यह important हो जाता है कि कौन सा state जो है वो अपना legislative council के लिए पास कर वाल लिया है, ठीक है, resolution पास कर वाल लिया है, तो यह सर्थ दोड़ी सा हो जाता है, जैसे कि West Bengal अपना naam change करने के लिए resolution पास कर वाल लिय और अगर थोड़ा सा लीग में अगर बूचे तो कौन सा आटिकल के ताहते पास होता है, यह है आटिकल 169, ठीक है, यह जो है देखें, परेंटली, seven states have the legislative council, मैंने वह लिए लियन का नाम मता दिया है, फिर यह कुछ वोड़ी सा के बारे में कुछ स्टाटिक पास यह भी द तो जो लाल बातुर सास्त्री मेमोरियल फांडेशन ने, इसके सब्सक्राइक बहुत अच्छा पार भी है, तो इसके जो आमपास्टर है, ब्रांड अमश्टर की इनको बनाए गया है, ठीक है, तो इनका जो ब्रांड अमश्टर है, यह है अख्य कुमार जी, यह पोटो में is the disputed island between which are the following countries, तो यह आपको पता होना चाहिए, जो चागोशार की बिलागों है, चागोशार की बिलागों मतलब group of islands होते है, तो यह जो चागोशार की बिलागों है, यह कौन से दो कंट्री के मिज़ में यह वीवाद है, तो यह वीवाद है, देखे, यह पहले जो बात है यह आप थोड़ा सा लोकेशन देख लीजिए, यह है इसका लोकेशन, सागोशार की बिलागों का एकजार दिखागा है नहीं, यह बड़े में अपे, तो इंडिया के कंट्रिक्ष्ट में आप थोड़ा सा गेस कर सकते हैं कि यहाप अगर इंडिया है, तो यह वाला जो है, यह इंडिया लोशन के बीचों बीच पढ़ते है पुला आग्दम, ठीक है, यहां पर नीचे यह जो अमाटकस कर है, यहां पर छोटा सा कंट्री है, मरुशियस, ठीक है, और यहां पर यह जो आयलेंड है, इसके है पास, साओ उसार के फिलागो पास, यह बहुत सार आयलेंड यह अभी UK के पास है, तो इसको अभी यह लोग मतलब मानने ही रहे कि यह जो है लिसका तमोने के बाद UK इसको लोड़ा थे, इसको मरेशियस को, लेकिन ऐसा वो नहीं रहा है, क्योंकि उसका जो एक बहुत बड़ा आइलेंड डियागो गार्सिया, उसको UK ने धिया हुआ है, पास है, USA को, तो USA को हुआ पे नावाल बैस भी है, पियागो गर्सिया पे, तो मरेशियस अभी यह चल रहा है, इंड्रेशनल क्रिमिनल कृट माज यह इसका चल दाए, UN से भी रेजरूशन पास हो चुगा है, UN नस्यनल ना भी मरेशियस का इस सपोर्ट लिया है, तो मरेश के बीच में यह है तो इनको बनाया गया है यह है आर माधवन इनको बनाया गया है आर मेलाben अर्या हीतिश्च में च्ने को बनाया गया गया। धानों कुछेकन से lowmail दॉड़ै १ ह सदुख है, प्षिकी देस्ट्सपता, अपिर प equival to the data, from the UN Tourism Organization अलाय मैनीटीन में चूरीस्ट्न अर्यप्सटिरश्ट्स्ट्स्ट्स अर्षया है! आये, UN Tourism Organization का रिपोर्ट है, इसमें इंडिया में जो टूरिस्ट है, 2017 में ये है 15.54 मिलियार, ठीके, 15.54 मिलियार, जो कि ये, इसमें 1.5 करोर, ठीके, पर देखते हैं, तो ये है, इंडिया, इक्सका घर सरगार, ये है, इंडिया, फिर लेते, इंडियान पोस्ट्पेमेंट बैंक, तो इसमें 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 काड बनाया है, जो कि बाइमेंटरिक अथनिकेशन से काम करेगा, पास्वार्ट बिन नहीं जाए उसके लिए, तो ये जो है, बहुत है सिस्टम है, लेकिन अला कि ये कंप्रेट है, तो ये इस काड का नाम क्या है, इस काड का नाम है, इस काड का नाम है, कुईक रेस्पंस काड, कुईक रेस्पंस काड, वह बहुत इंपोर्टन है, आसे साइन से टेक्नलिश के टम्स भीव से, तो ये है, इंडियान दूसरा जो कंपणी यह कॉंसा है, यह है TCS, ठीक है, Data Consultancy Services. TCS जब आपको पता होना चाहिए, इंडिया जो Services के मामले में बहुत यह चाहिए, इंडिया का IT Services बहुत यह चाहिए, ठीक है. तो यह Services के मामले में, यह TCS कंपणी जो एडिलाक करूर मारको, रेलियोशन को पार कर चुक है, ठीक, 57 पूर्शन देखते हैं, विच उडिया डिरिटरी, बैक्स टॉप पोजिशन इन नाशनल क्लिन स्कूल आवार, तो नाशनल क्लिन स्कूल आवार के, जो अभी किया गया थ उसमें कौनसा इने डिरिटरी जो है, यह सबसे उंदा पोजिशन में है, तो यह यह है पूर्टोचेरी, पूर्टोचेरी है, कंपिटल कंडी चेरी, तो पूर्टोचेरी जो है, इसको मिलाईए अवार, पर देखते हैं, वो इस बिन रिलेक्टेड एज डिरेक्टर इन शा दक्रपूनाम् श्यत्रबाल शींग, फिर देखते हैं, कुई सोचेल लेतर कंपका निशेंग करेज्टर देखते हैं, तो तो टो यह यह डिरेक्टर थैं, तो देखते हैं, कजिनोंने भी है खमपणी ये लिजल्द डिने वा लाए है ये है याट्ल पेंवेंट मेंट्स और लिजूल तो इनो ना ये सिपमेंट मेंट्स लिजा करते लिजा है ये स्वतेरे पाटलेॉं procedure अभी करते हैयो